In carius tube an organic compound X is treated with sodium peroxide to form a mineral acid Y. The solution of BaCl2 is added to Y to form a precipitate Z. Z is used uh, for the quantitative estimation of for an extra element. X could be. अब देखिए, जहाँ भी आपने carius tube देखा और ये BaCl2 देखा, आपको ये पता हो जाना चाहिए कि ये बेसिकली जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो सल्फर कंटेनिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड है। क्यों? देखिए, आपके एनसीईआरटी में दो मेथड दिए हुए हैं carius tube से रिलेटेड। एक तो हेलोजन का एस्टिमेशन होता है और सल्फर का, मतलब इसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड दे दिया जाता है नॉन अमाउंट का जिसमें हेलोजन है, इसमें एक ऑर्गेनिक कंपाउंड दिया जाता है नॉन अमाउंट का जिसमें सल्फर होता है, तो उसे देखने होता है। तो उसमें क्या होता है, देखिए ऑर्गेनिक कंपाउंड है हेलोजन के केस में फ्यूमिंग HNO3 होता है और प्लस AgNO3 डाल देते हैं, ठीक है, ये मेथड होता है। तो इससे क्या होता है, जो कार्बन होता है वो CO2 में कन्वर्ट हो जाता है, हाइड्रोजन वाटर में कन्वर्ट हो जाता है, और जो हेलोजन है X वो AgX में कन्वर्ट हो जाता है। समझ में आया? इस केस में जो सल्फर वाले में क्या होता है, अगेन जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है उसमें आप क्या करते हो, जैसे इसमें फ्यूमिंग HNO3 डाला था ना, इसमें या तो फ्यूमिंग HNO3 डाल सकते हो और इसमें sodium peroxide भी डाल देते हैं Na2O2, तो इनमें से कोई सा भी डाल जाता है, ठीक है। अब इससे क्या होता है, जो सल्फर है वो सबसे पहले SO2 में और देन H2SO4 में कन्वर्ट हो जाता है। H2SO4 क्या है, एक मिनरल एसिड है, करेक्ट, ये क्या है, एक मिनरल एसिड होता है। नाउ इसमें H2SO4, ठीक है, अब इसमें आप डाल देते हो BaCl2, ओके, BaCl2 के बाद ये पूरा जो आपका प्रेसिपिटेट हो जाता है और BaSO4 में बन जाता है कन्वर्ट। तो अगर आप इसमें देखोगे कि जो आपका ऑर्गेनिक कंपाउंड X, तो क्या है, X क्या है, sulphur containing organic compound which treated with sodium peroxide to form a mineral acid Y, तो H2SO4 हो गया आपका Y। The solution of BaCl2 is added to Y, okay, इसमें टू फॉर्म प्रेसिपिटेट Z, तो ये Z हो गया BaSO4। अब BaSO4 आपका क्वांटिटेटिव एनालिसिस में यूज होता है, वो अलग मसला है। अब ये कह रहे हैं X क्या है, इससे मतलब आपको समझ में आ गया होगा, अगर इनमें से कोई भी मेरा सल्फर कंटेनिंग है, सल्फर प्रेजेंट है, तो मेरा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये बेसिक आपको समझ में आ गया। अब सेकंड पार्ट है इस क्वेश्चन का, मुझे ये कैसे दिखाऊं कि मैं सल्फर कंटेनिंग है। देखिए अगर आप मेरी वीडियो सारी देखते हो तो आपको इस क्वेश्चन में कोई दिक्कत ना होती। ओके, पहला ऑप्शन है क्लोरोक्सिल इनोल। क्लोरोक्सिल इनोल, तो ये क्लोरोक्सिल इनोल क्या है, एक एंटीसेप्टिक होता है, एक डिसइंफेक्टेंट एजेंट होता है, जो कि बेसिकली स्किन इन्फेक्शन हो जाते हैं या सर्जिकल जब ट्रीटमेंट करते हो तो उसमें लगाया जाता है, ठीक है। तो ये जो क्लोरोक्सिल फिनोल है, क्लोरोक्सिल इनोल है, ये बेसिकली क्लोरीन सब्स्टिट्यूटेड फिनोल होता है। इसको आप ये दूसरा नाम समझ लो कि क्लोरीन सब्स्टिट्यूटेड फिनोल, ओके, तो इसका स्ट्रक्चर आपका ऐसा हो जाता है। देखिए, इसमें कहीं भी सल्फ़र नहीं आता। वो है, यहाँ पे सी एस थ्री होते हैं। ध्यान रखिएगा, मैं गलती से नहीं लिख रहा हूँ सी एस थ्री है। यहाँ पे सी एल हो जाता है। ओके तो कहीं भी एस नहीं है तो ये इनकरेक्ट हो गया। अब है मिथियोनाइन। देखिए, मिथियोनाइन का इसको अगर आप देखोगे कि हमारे तीन अमीनो एसिड्स ऐसे होते हैं, नेचुरल अमीनो एसिड, जिसमें सल्फ़र प्रेजेंट होता है, चाहे सिर्फ़ सल्फ़र हो, चाहे थायोल की प्रेजेंस में। ओके, ये मैं बायोमोलिक्यूल्स की वीडियोस देखेंगे, मेरी फ़र्स्ट वाली वीडियो भी पी वाई क्यूज की ज़्यादा रिसेंट भी करी है, उसमें भी ऐसे ही क्वेश्चन आया था। ठीक है तो तीन अमीनो एसिड होते हैं, तो जिसमें पहला होता है मिथियोनाइन, जिसमें सल्फ़र प्रेजेंट होता है, फिर होता है सिस्टाइन, अब अब देखिए जो भी आप प्रोनाउंस करते हो, C Y S T E I N E, फिर होता है C Y S T I N cystine, है ना, ये तीन होते हैं जिसमें सल्फ़र प्रेजेंट होता है। ओके, सो इसमें से सिर्फ़ मिथ्योनाइन ही दिया हुआ था, तो मैं ओके, ये मेरा आंसर अभी तक सही दिख रहा है। मिथ्योनाइन का स्ट्रक्चर ये हो जाता है, देखिएगा सी एस थ्री एस, फिर ये N H two C W H. Okay guys, तो ठीक है, ये हो गया। अब आका भी आगे भी देख लेते हैं न्यूक्लियोटाइड। न्यूक्लियोटाइड क्या है, देखिए न्यूक्लियोटाइड को समझने के लिए और, और ये जो साइटोसिन है, ये बेसिकली एक ही थाली के चट्टे बट्टे आप ये समझो, ठीक है। अब देखिए कैसे समझिए कि जो न्यूक्लियोटाइड है वो बेसिक बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं आपके न्यूक्लिक एसिड के। Okay, basic building blocks of nucleic acids, nucleotide को उन्हें बोला जाता है, ठीक है। जो न्यूक्लियोटाइड है वे बेसिकली फोर, जो न्यूक्लियोटाइड है कंबाइन कंप्राइज करता है फोर नाइट्रोजन बेस के, ठीक है। अब फोर नाइट्रोजन बेस का अब इको ध्यान रखिएगा, और ये जो न्यूक्लिक एसिड और इसकी बात कर रही है आपके डीएनए की। ओके, सो देखिए डीएनए में ये चार नाइट्रोजन बेसिस होते हैं। पहला होता है adenine, A D E N I N E, दूसरा होता है गुएनाइन, देखिए बायोमोलिक्यूल्स में भी आपका काम आ सकता है। ओके, फिर होता है साइटोसिन जो कि इसमें भी दिया हुआ है। ओके, और फिर होता है चौथा थाइमाइन। ओके, ध्यान रखना गाइस। ओके, तो अब एक बात देखिए, न्यूक्लियोटाइड्स फोर जो डीएनए है, nucleotide four night basically building blocks होते हैं आपके न्यूक्लिक एसिड के, ठीक है। और ये जो फोर नाइट्रोजन बेसिस है इनको कंबाइन करके न्यूक्लियर न्यूक्लियोटाइड बोलते हैं, जो डीएनए में होते हैं ना। और डीएनए के जो इसको बोलते हैं एडेनाइन, ए इसको शॉर्ट फॉर्म में गुनाइन जी, ओके, और सी मान लो इसको टी, तो ए जी सी टी ऐसे याद रख सकते हो आप। जो ये दो हैं इनको बोलते हैं प्यूरिन्स, और ये बोलते हैं, इनको बोलते हैं pyrimidines, P Y R I M I D I N E S. ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है लेकिन आपको काफी हेल्प होगी। तो इनमें क्या है, कहीं भी ओके नाइट्रोजन बेसिस होते हैं तो कहीं भी इनमें सल्फर नहीं होता है। बस कुल मिला के मैं आपको बताना चाह रहा था। तो option number two is your correct answer.